अस्सलामुअलैकुम everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. बहुत सारे कंपेटिटिव एग्जाम्स में arithmetic sequence से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं जिनको सॉल्व करने में स्टूडेंट्स को काफ़ी मुश्किल होती है, तो उनको कैसे tricks के साथ सॉल्व करना है उसकी सीरीज़ हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो ये तो ये आपके पास उस सीरीज़ का पार्ट वन है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। arithmetic sequence को सॉल्व करने के लिए जो आपको फार्मूला याद होना चाहिए वो आपके पास स्क्रीन पर शो किया गया है, A N equals A one plus N minus one into D. यहाँ पर आपको ए एन जो टर्म हमने फाइंड करनी है यानी कि nth term ये वो है। ए वन आपके पास के पास फर्स्ट टर्म होती है क्योंकि उसमें वन लिखा हुआ है, एन आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स को डिनोट करता है और डी आपके पास कॉमन डिफरेंस होता है। arithmetic sequence की सबसे कॉमन एग्जांपल आप ये दे सकते हैं कि फॉर एग्जांपल आपके पास वैल्यूज हैं टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी। अब आप देख सकते हैं कि तमाम वैल्यूज के दरमियान में बराबर बराबर डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है, तो ये आपके पास तो ये आपके पास arithmetic sequence है। अब उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो आपके पास फोर कैटेगरीज रखते हैं, तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आपको चारों tricks का प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो सके। तो ये आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है, find the sixty fourth term in the following sequence. Sequence हमें दिया गया है फोर, ट्वेल्व, ट्वेंटी और ट्वेंटी एट और आगे उसने डॉट डॉट शो कर दिया कि ये sequence आगे चल रहा है। हमें बताइए सिक्सटी फोर्थ नंबर पे कौन सी टर्म होगी। आप देख सकते हैं कि फर्स्ट नंबर पे फोर लिखा लिखा हुआ है, सेकंड टर्म ट्वेल्व है, थर्ड टर्म ट्वेंटी है, फोर्थ टर्म ट्वेंटी एट है। इसी तरह हमने आगे चलते जाना है और हमें बताना है कि सिक्सटी फोर्थ नंबर पे कौन सी टर्म एग्जिस्ट करेगी। अगर आप इस तरह आठ आठ ऐड करते जाएं तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अब ट्रिक के साथ उसको कैसे सॉल्व करना है वो फार्मूला आपको शो किया गया था प्रीवियस स्लाइड में। वो क्या था, A N equals A N equals A one plus N minus one into D. अब इस फार्मूला में आप सबसे पहले एन देखिए, एन आपके पास सिक्सटी फोर है यानी कि ए सिक्सटी फोर हमने फाइंड करना है। ए वन आपके पास क्या होता है, फर्स्ट टर्म होती है जो आपके आपको गिवन है, उसकी जगह पर आप फोर पुट कर देंगे। और एन आपके पास कितना है, सिक्सटी फोर, अभी हमने बताया था, तो एन की जगह पर हमने जगह पर हमने सिक्सटी फोर लिख दिया। और डी आपके पास क्या है, कॉमन डिफरेंस है, यानी कि हर दो टर्म्स के दरमियान में कितना कितना फासला आ रहा है। आप देख सकते हैं हर दो टर्म्स के दरमियान में आठ आठ का डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है। Four plus eight twelve, twelve plus eight twenty, twenty plus eight twenty eight, आठ आठ का डिफरेंस है, तो डी की जगह पर हमने एट पुट कर देना है। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लें, सिक्सटी फोर माइनस वन करेंगे सिक्सटी थ्री होता है, सिक्सटी थ्री को आप एट के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो ये आपके पास फाइव हंड्रेड फोर आ जाएगा। इसमें आप फोर ऐड कर देंगे तो फाइव हंड्रेड एट आ जाएगा। तो सिक्सटी फोर्थ टर्म जो होगी वो फाइव जीरो एट होगी, तो five zero eight will be your answer.
अब इस ट्रिक से रिलेटेड सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इसमें आपको फर्स्ट टर्म पूछ ली गई है और जो फाइनल टर्म है वो आपको गिवन है। आपसे ये कहा गया है what will be first term in the following thirteen term sequence. हमें बताइए कि ये तेरह टर्म्स का एक sequence नीचे शो किया गया है, इसमें फर्स्ट टर्म आपके पास क्या होगी। अब आप देख सकते हैं कि आपके पास जो ए एन वाला फार्मूला है उसको आप ए वन के लिए अरेंज कर लें तो आपके पास ये फार्मूला बन जाएगा A N minus into N minus one into D. तो आप यहाँ पर ए वन फाइंड करना है। ए एन आपके पास क्या है, थर्टीन टर्म है, यानी कि लास्ट टर्म जो एटी एट, तो आप ए एन की जगह पर 88 पुट कर देंगे, माइनस एन आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स होता है वो आपको गिवन है 13 है, तो एन की जगह पर हम 13 रख देंगे, और डी आपके पास कॉमन डिफरेंस है। आप देख सकते हैं तमाम वैल्यूज के दरमियान में बराबर बराबर डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है, 67 और 774, 74 और 781, 181, 81 और 788, तो 7 7 का डिफरेंस है, तो डी की जगह पर हमने 7 लिख दिया। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लें तो 13 माइनस वन आपके पास 12 होता है, 12 को आप 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 12 सेवन ज़ार एटी फोर, तो 88 माइनस 84 करेंगे तो फर्स्ट टर्म आपके पास 4 आ जाएगी। तो आप कहेंगे कि इस sequence में जो फर्स्ट टर्म है वो जो फर्स्ट टर्म है वो आपके पास 4 होगी। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब इस ट्रिक से रिलेटेड थर्ड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Find the number of terms in the following sequence. अब हमने नंबर ऑफ टर्म्स बतानी है, यानी कि एन की वैल्यू हमसे पूछ ली गई है। sequence आपके पास है 17, 22, 27, 32, डॉट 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 और उसके बाद 200, 222, यहां पर जाकर sequence खत्म हो जाता है। अब आपको जो पहला फार्मूला शो किया गया था उस फार्मूला को आप एन के लिए अगर रीअरेंज करें तो आपके पास ये फॉर्मेट बनेगा। अब इस फॉर्मेट में हमने वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देनी है और आपके पास आंसर आ जाना है। तो ए एन आपके पास फाइनल टर्म होती है जो कि यहाँ पर 222 है, तो हम ए एन की जगह पर 2 कर देंगे। उसके बाद ए वन आपके पास फर्स्ट टर्म होती है जो कि हमें 17 गिवन है, तो उसकी जगह पर हम 17 पुट कर देंगे। डिवाइडेड बाय डी है, डी आपके पास क्या होता है, कॉमन डिफरेंस है, तो आप देख सकते हैं हर दो टर्म्स के दरमियान में 5 का डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है। 17 और 5 22, 22 और 5 27, 27 और 5 32, 5 5 का डिफरेंस है, तो हम डी की जगह पर 5 पुट कर देंगे। इसको आप सिंप्लीफाई कर लें, आपके पास आंसर आ जाएगा। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, 222 माइनस 17 करेंगे तो आपके पास 205 आएगा। 205 को आप 5 पर तकसीम कर दें तो 41 आता है, तो 41 में आप 1 ऐड कर देंगे तो आपके पास 42 आ जाएगा, यानी कि इस sequence में आपके पास 42 टर्म्स एग्जिस्ट करेंगी।
इस ट्रिक से रिलेटेड एक लास्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको कहा गया find the common difference in the following 45 term sequence. Sequence आपको शो किया गया है, 24 फर्स्ट टर्म है और लास्ट टर्म 112 है। आपको बताना है कि इन, इस arithmetic sequence में जो कॉमन डिफरेंस है वो कितना है। तो आपके पास जो पहला फार्मूला शो किया गया उस फार्मूला को आप डी के लिए रीअरेंज करें तो ये फॉर्मेट बनेगा A N minus A one divided by N minus one. इसमें आप वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दें, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो ए एन आपके पास फाइनल टर्म होती है जो कि 112 है, तो ए एन की जगह पर हम 112 पुट कर देंगे, पुट कर देंगे। माइनस ए वन आपके पास फर्स्ट टर्म होती है जो कि 24 गिवन है, उसकी जगह पर हम 24 पुट कर देंगे। और डिनोमिनेटर में एन आपके पास गिवन है 45 टर्म्स हैं, तो एन की जगह पर हम 45 पुट कर देंगे और माइनस वन कर देंगे फार्मूले का। इसको आप सिंप्लीफाई कर लें तो 112 माइनस 24 करेंगे तो ये 88 आएगा और 45 तो ये 44 आएगा। अब 88 डिवाइडेड बाय 44, इसको आप सिंप्लीफाई करें तो 44 वन ज़ार 44, 44 टू ज़ार 88 होता है, तो डी की वैल्यू आपके पास 2 आ जाएगी। तो आप कहेंगे कि इस arithmetic sequence में जो कॉमन डिफरेंस आपके पास है वो आपके पास 2 है, तो 2 will be your answer. अब इन ट्रिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन है क्विज में। पहला क्वेश्चन आपको शो किया गया है, find the fifty seventh term in the following sequence 11, 27, 43, 59 and so on. और दूसरा क्वेश्चन आपके पास है, find the number of terms in the following sequence 25, 32, 39, 32, 39 dot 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 और उसके बाद 102। अब आप वीडियो को इधर पॉज करें, इन दोनों क्वेश्चंस को ट्रिक यूज करते हुए सॉल्व करें और फिर वीडियो को रिज्यूम करके आप अपना आंसर चेक कर सकते हैं। तो ये आपके पास क्विज का सोल्यूशन है। जो क्वेश्चन नंबर 1 है उसका आंसर आपके पास 9 और जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसका आंसर आपके पास 12 आना चाहिए। अगर आपके यही आंसर्स आ रहे हैं तो it means आपको ट्रिक की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है, हो चुकी है। जो स्टूडेंट्स gat, नेट और हैट की प्रिपरेशन के लिए हमारा one to one online course join करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवाएगी। Thank you so much for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.